Well hello investors, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। तो आज की वीडियो में हम बात करने आ रहे हैं empower india लिमिटेड के बारे में और साथ ही बात करेंगे इसकी मार्केट की लेटेस्ट अपडेट, जिससे आने वाले समय में इसके शॉर्ट टर्म टारगेट्स और लॉन्ग टर्म में इसके क्या टारगेट्स होने वाले हैं। empower india लिमिटेड की आज की मार्केट की प्राइस की बात करें तो ये स्टॉक आज में थ्री रुपीज़ थर्टी एट पैसे के आसपास ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है और आज भी आप नज़र डालोगे स्टॉक में हमें एक लोअर सर्किट लगती हुई नज़र आ रही है। और वही पिछले पाँच दिनों की बात करें तो स्टॉक हमें कंटिन्यूसली गिरावट ही देखने को मिल रहा है और कंटिन्यूसली स्टॉक में हमें एक लोअर सर्किट लगती हुई नज़र आ रही है। और ये नॉर्मल सी बात है, जब कोई भी स्टॉक अपने 52 वीक लो से अपने 52 वीक हाई तक जाता है, जब उसमें प्रॉफिट बुकिंग की बारी आती तो स्टॉक में हमें फिर से गिरावट देखने को मिलता है, फिर से स्टॉक में हमें कंटिन्यूसली एक लोअर सर्किट भी देखने को मिलती है। जहाँ पे आप इस स्टॉक के 52 वीक लो की बात करें जो कि हमें करीब करीब 23 पैसे के आसपास था और इसका 52 वीक हाई की आप बात करो तो स्टॉक हमें करीब करीब चार रुपये के आसपास जाते हुए नजर आए। तो देखा है तो काफ़ी एक बड़ी छलांग मारी थी स्टॉक ने। तो नॉर्मल सी बात है, जो बाइंग इसमें रिसेंटली हुई थी, अब जो प्रॉफिट बुकिंग होगी तो इस गिरावट में हमें बिल्कुल भी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि अक्सर काफ़ी ज़्यादा सब्सक्राइबर ये भी कमेंट्स करते हैं कि अब हम स्टॉक में ऊपर के लेवल से फंस गए तो अभी हमें आगे क्या करना चाहिए। तो जहाँ तक मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, empower india एक काफ़ी बढ़िया स्टॉक है और आपको आने वाले समय में एक मल्टी बैगर रिटर्न्स देते हुए नजर आ सकता है। क्योंकि फिलहाल तो देखा जाए स्टॉक मार्केट पे आप नज़र डालोगे तो एक तरफ स्टॉक मार्केट हमें कंटिन्यूसली क्रैश होते हुए नजर आए। जहाँ पे आप नज़र डालो रिसेंटली पाँच छः दिनों से तो जितने भी मिड कैप स्टॉक से, लार्ज कैप स्टॉक से और स्मॉल कैप स्टॉक सभी में आप नज़र डालो तो सभी के सभी हमें रेड में क्लोज होते हुए नजर आए। तो ये भी कुछ ऐसे रीजन है जिस वजह से हमें empower india में फिलहाल लोअर सर्किट देखने को मिल रही है। और वहीं पे आप empower india के बल्क डील पे भी नज़र डालोगे तो ऑपरेटर्स इस स्टॉक में हमें काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रहे हैं। जहाँ पे अक्सर आपने देखा स्टॉक में हमें कभी-कभी कंटिन्यूसली अपर सर्किट लगती है तो कभी-कभी कंटिन्यूसली लोअर सर्किट लगती है। तो इसके पीछे जो मेन रीज़न है वो ऑपरेटर्स, जहाँ पे रिसेंटली जो ऑपरेटर्स ने जो बड़ी-बड़ी क्वांटिटीज़ में बाई किया था तब स्टॉक में हमें कंटिन्यूसली अपर सर्किट लग रहा था। लेकिन आप करंट सिनेरियो इसका नज़र डालोगे तो ऑपरेटर्स है वो कंटिन्यूसली सेलिंग करते हुए नजर आ रहे हैं, जिस वजह से भी हमें फिलहाल स्टॉक में एक लोअर सर्किट लगती हुई नजर है। जहाँ पे नज़र डाल सकते हो कंटिन्यूसली इसमें हैवी सेलिंग होती हुई नजर आ रही है और काफ़ी लंबे समय से ये हमें देखने को मिल, मिल रहा है। जब आप नज़र बीच में एक परचेज भी हमें देखने को मिला, उसके बाद एक और परचेज भी देखने को मिला, लेकिन आप सेल्स पे नज़र दो काफ़ी ज़्यादा सेल्स हमें empower india में देखने को मिला। तो ये ऐसे कुछ रीजन है जिस वजह से भी हमें empower india का जो प्राइस है उसके साथ मैनिपुलेट किया जा रहा है। और जैसे कि वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया, आने वाले समय में ये स्टॉक आपको एक मल्टी बैगर रिटर्न्स देते हुए नजर आ सकता है। साथ ही इसके पीछे जो मेन रीज़न है, आप इनके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स पर नजर डालते तो उनकी जो सेल्स थी हमें क्वार्टर थ्री में करीब करीब 300% से राइज होते हुए नजर आ रही थी, जो किसी भी पेनी स्टॉक के लिए एक सबसे अच्छा पॉजिटिव पॉइंट है। साथ ही आप नजर डालोगे क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स में कंपनी की सेल्स करीब करीब सत्रह करोड़ के आसपास की हमें देखने को मिली। साथ ही आप प्रॉफिट पे भी नज़र डालोगे तो तीन करोड़ छत्तीस लाख का प्रॉफिट हमें देखने को मिला था क्वार्टर थ्री में। तो देखा तो काफ़ी बड़ा फिगर है किसी भी पेनी स्टॉक के लिए। इस वजह से भी स्टॉक में हमें एक अच्छी खासी रैली देखने को मिली थी। और जैसे कि अब मार्च का महीना हमें चालू होते हुए नजर आ रहा है और जैसे कि एक दो महीनों के अंदर फिर से कंपनी अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट्स अनाउंस करेगी और जब कंपनी फिर से ऐसे अच्छे फिगर्स हमें शो करेगी अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट्स में, तो आप इजीली प्रेडिक्ट कर सकते हो बहुत जल्द स्टॉक में फिर से हमें कंटिन्यूसली अपर सर्किट लगती हुई नजर आ सकती है। और जैसे कि वीडियो में बताया मैंने आपको, फिलहाल तो ये प्रॉफिट बुकिंग होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि काफ़ी लोगों को ये भी डाउट है कि स्टॉक का कोई फ्यूचर नहीं, कंपनी डीलिस्ट हो जाएगी, तो ऐसा कुछ होने नहीं वाला है। कंपनी फिर से एक अच्छा कमबैक करेगी और फिर से स्टॉक में आपको कंटिन्यूसली अपर सर्किट लग। और बहुत से सब्सक्राइबर्स के ये भी कमेंट्स आते हैं कि हम empower india में अपनी होल्डिंग सेल नहीं कर पा रहे, तो इसके पीछे जो दो मेन रीज़न है, एक तो आप नज़र डालोगे जैसे कि स्टॉक में हमें लोअर सर्किट देखने को मिली, जिस वजह से हम अपनी होल्डिंग इसमें सेल नहीं कर पाएंगे। और जो दूसरा एक मेन रीज़न है empower india में हम अपनी होल्डिंग सेल नहीं कर पाए, उसका एक मेन रीज़न है स्टॉक फिलहाल हमें पीरियोडिक कॉल ऑप्शन में देखने को मिला, जहाँ पे अगर एक एग्जांपल के तौर पे अगर आप तीन रुपये बीस पैसे पे अपनी होल्डिंग सेल करते हो, अगर वो सेल नहीं होता तो आपको फिर से एक घंटे के बाद अपना जो ऑर्डर है उसे मॉडिफाई करना पड़ता है और आपको एवरी वन आवर में अपना ऑर्डर को मॉडिफाई करना पड़ता है, तभी इस स्टॉक से आप अपनी सेलिंग कर पाओगे। तो ये रीज़न है जब कोई भी स्टॉक में पीरियोडिक कॉल ऑप्शन में देखने को मिलता है, तो ये होता है बहुत बार, अक्सर कई पेनी स्टॉक्स में हमने देखा है। तो फिलहाल जहाँ तक मेरा पॉइंट है, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, और जो ऊपर के लेवल से फंसे इस स्टॉक में तो लॉस में तो आपको बिल्कुल सेल नहीं करना चाहिए। और जहाँ तक मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, बहुत जल्द फिर से आपको स्टॉक में एक अच्छी खासी रैली देखने को मिल सकती है। फिलहाल तो हमें प्रॉफिट बुकिंग हो रही है। और जो दूसरा एक मेन रीज़न है स्टॉक मार्केट में जो करेक्शन हमें देखने को मिला, जिस वजह से भी हमें फिलहाल empower india के दूसरे अलावा दूसरे स्टॉक्स पे भी नजर डालोगे तो सभी के सभी हमें गिरावट देखने को मिलती है। तो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। empower india में जैसे कोई लेटेस्ट न्यूज़ या कोई लेटेस्ट अपडेट होगा तो आपको हमारे चैनल पे सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। तो वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करो, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.